अस्सलामुअलैकुम friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ में शादी और पार्टी वाले बटेर के कोरमे की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसके लिए मैंने एक कप ऑयल को गर्म करने के लिए रखा हुआ है। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। यहाँ पे मैंने 250 gram onion को स्लाइसेस में कट कर लिया था। अब मैं इसके अंदर इसको ऐड कर दूँगी। लीजिए, सभी अनियंस को मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है। इसे लगातार चलाते हुए तब तक भूनेंगे जब तक ये ब्राउन कलर की नहीं हो जाती है। लीजिए, अनियन ब्राउन कलर की हो चुकी है। अब इसे बाहर निकाल लेंगे। इसे स्क्वीज़ करते हुए बाहर निकाल लेंगे ताकि एक्स्ट्रा ऑयल कढ़ाई के अंदर ही रह जाए। सभी अनियंस को मैंने बाहर निकाल लिया है। यहाँ पे मैंने 600 gram batair ले ली है। ये सात पीस थे। इसे मैंने दो टुकड़ों में कट करा लिया था। इसे मैंने नमक के पानी के अंदर सोख कर दिया था। अच्छे से वॉश करने के बाद मैंने इसे यहाँ पे ले लिया है। अब मैं इसको ऑयल के अंदर डाल दूँगी जिसमें मैंने अनियन को ब्राउन करके बाहर निकाला था। अब इसे चलाते हुए भूनेंगे जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता है। गैस का फ्लेम मैंने हाई किया हुआ है। हाई फ्लेम पे इसको भूनेंगे। यहाँ पे मैंने एक टेबल स्पून फुल भर के जिंजर गार्लिक का पेस्ट इसमें ऐड कर दिया है। अब इसे भी लगातार चलाते हुए भूनेंगे ताकि इसकी स्मेल ख़त्म हो जाए। इसके अंदर मैंने दो bay leaf ऐड कर दिए हैं, एक javitri ले ली है, तीन choti ilaichi ले ली है, एक badi ilaichi के seeds को अलग करके मैंने यहाँ ले लिया है, एक चौथाई टीस्पून kali mirch ले ली है, आठ लौंगें ले ली हैं, कुछ daalchini के टुकड़े ले लिए हैं। अब मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया इनको। इसे भी एक से दो मिनट के लिए चला लेंगे। यहाँ पे मैंने एक चौथाई टीस्पून haldi powder ले लिया है, दो टेबल स्पून धनिया पाउडर ले लिया है, दो टीस्पून मैंने red chilli powder ले लिया है, डेढ़ टीस्पून मैंने सॉल्ट ले लिया है। सॉल्ट हम टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसे भी भूनेंगे चलाते हुए, अच्छी तरीके से इसे भूनेंगे। मसाले की बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। यहाँ पे मैंने 300 gram dahi ले ली है, इसको मैंने बीट कर लिया था। अब मैं इसके अंदर इसको ऐड कर रही हूँ। अब इसे भी हल्के हल्के हाथों से चलाते हुए भूनेंगे। दही ने अपना पानी रिलीज़ कर दिया है। इसे लगातार चलाते हुए भूनेंगे। इसे लगातार चलाते हुए भूने, नहीं तो दही फट सकता है। अब मैं इसके अंदर टू टेबल स्पून के करीब कोकोनट पाउडर ऐड कर रही हूँ। इसे भी भूनेंगे चलाते हुए ताकि ये भी अच्छे से पक जाए इसके साथ में।
ये देखिए कितना अच्छा मसाला भुना है इसका। दस से बारह काजू ले लेंगे, उसे बीच में से कट करके इसके अंदर ऐड कर देंगे। दो टुकड़ों में मैंने इसको कट कर लिया था, इसे भी भून लेंगे। ये देखिए मसाला अच्छे से भून चुका है। अब जो मैंने onion ली थी उसे क्रश कर लिया था मैंने इसे, अब मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। इसे मिक्स कर लेंगे इसमें, ताकि ये भी इसके अंदर ऑब्जर्व हो जाए अच्छे से। जार के अंदर थोड़ी सी onion बची थी तो मैंने पानी डालकर इसको इसके अंदर ऐड कर दिया है। इसे भून लेंगे एक से दो मिनट के लिए। देखिए कितना अच्छा मसाला भुना है और इस मसाले की बहुत ही अच्छी, बहुत प्यारी सी खुशबू इसके अंदर आ रही है। यहाँ पे मैंने 250 ml के करीब इसमें वाटर ऐड कर दिया है। इसे मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से ताकि मसाला अच्छे से मिल जाए। चलिए अब इसकी लीड को कवर करके लो फ्लेम पे इसे 25 से 30 मिनट के लिए कुक होने देंगे। 10 से 15 मिनट के बाद मैं इसकी लीड को ओपन कर रही हूँ। अब इसे चेक कर लेंगे। इसे बीच बीच में चलाते रहें। देखिए मैं इसे चला रही हूँ। फिर से मैंने इसकी लीड को कवर कर दिया है। 10 से 15 मिनट के लिए और कुक होने देंगे। लीजिए 10 मिनट के बाद फिर से मैंने इसकी लीड को ओपन कर लिया है। ये बहुत अच्छे से बन चुका है। अब मैं इसके अंदर एक टीस्पून kewra watar ऐड कर दूँगी। इससे इसके अंदर बहुत अच्छी खुशबू आएगी। चलिए अब इसे मिक्स कर लेंगे। मैंने इसकी लीड को कवर कर दिया है। दो से तीन मिनट के लिए इसे और पकने देंगे। उसके बाद इसे डिश आउट कर लेंगे। ये लीजिए, तैयार है हमारा शादी और पार्टियों वाला बटेर का कोरमा। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, सभी को ये बहुत पसंद आएंगी। आप इसे नान के साथ में या रोटी के साथ में सर्व कर सकते हैं। इसका टेस्ट बिल्कुल वैसा है जैसे हमें शादी और पार्टियों में खाने के लिए मिलता है। वीडियो अगर पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, खुश रख खुश रहिए। तब तक के लिए मैं मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।